बिस्म लाइरामाराहिम असलामालेकुम आज मुझे इसी भाई का कमेंट आया हुआ है जो मेरा सस्क्राइबर है हमारे जाने वाला है तो वो पुछता है भाई ये मुर्गियां कितने अंडे देख कर फिर कुड़क होती हैं तो एक बात में आपके साथ शेयर करता जाऊं तो मुर्गियां जो होती है उसका हर नसल का एक होता है अगर आपके पास देशी मुर्गी में भी एक नसल होती है कुछ मुर्गियां कम अंडे देती हैं कुछ मुर्गियां जो अंडे ज्यादा देती है तो मुझे पता नहीं आपके पास कौन सी मुर्गी है अगर जो ओरिजिनल मुर्गी है आपके पास देसी तो वो ज्यादा अंडे देगी अगर आपके पास किरास देसी मुर्गी है वो कम अंडे देगी अगर उसके भी बाद आपके बाद तीसरी किरास नसल है वो किरास नसल कैसे बनती है मैं आज ये भी आपको बता रहा हूँ तो हमारी मुर्गियां कितने अंडे दे कर फिर कुड़क होती है तो मैं यकीन के साथ कहता हूँ अगर हमारी आप वीडियो देखेंगे और गोर से सुनोगे तो आपको रिजल्ट मिलेगी अच्छी और आपका फाइदा वासल हो सकता है आपको फाइदा वासल हो सके अगर आपके वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप लाइक जरूर करें और कमेंट करें तो हमें पता चले तो आप कहां से देख रहे हो कौन से इलाइके से देख रहे हो और अपने इलाइके का नाम जरूर इस कमेंट में बताएं तो मैं वो इलाइके के गर्मी के हिसाब से इनका में रिजल्ट चेक करें जहां ज्यादा गर्मी होती है वहां ये कम अंडे देती है जहां गर्मी नार्मल होती है वहाँ ज्यादा अंडे देती है तो सवाल बनता है यह कितने अंडों पे कुड़क होती है देसी मुर्गियां यह मैं आपको एंड में बताऊंगा आज इस नसल के बारे में बात कर रहे हैं तो देसी मुर्गी कितने अंडों पे कुड़क होती है तो ये इस तरीके से आपके पास मुर्गी है आप इसकी साइज चेक करें साइज चेक करें और इसका ताज चेक करें और जो इसके ये ये है देसी चीनी मुर्गी ये आपको पता है ये जो आप कलर इसका देख रहे हो ये देसी चीनी मुर्गी है तो ये हम कहां से लेके आएं ये हमारी घर की बिरीड है तो मैं आज आपको बताने आला हूँ तो आप ऐसी मुर्गी रखे नसलदार जो अंडे ज्यादा दे और खाने पीने की चीज़ों का इसका बहुत अच्छे से ख्याल रखे अगर आप इसका खाने पीने की चीज़ का ध्यान रखेंगे और एक जगा पर बिठाएंगे तो ये इंशाला आपकी मुर्गी कुड़क हो सकती है अगर अंडे आपकी किसी कौने में दे रही है तो ये वहाँ ही कुड़क होगी दूसरी जगा पे कुड़क नहीं हो सकती, अगर आप इसकी जगा चेंज करेंगे, तो आपकी मुर्गी ये कुड़क नहीं हो सकती, जैसे मैंने इसको इस जाल के अंदर बिठाया हुआ है, ये अंडे यहीं देती है, तो मैं कुड़क भी इसको इसी जगा पे हमें करना है, अ क्यूंकि यह कुड़क बहुत कम लोगों के पास होती है तो मेरा प्रूफ आपके सामने सारी वीडियो मेरे चेनल पर पड़ी हुई तो भाई साब ने कमेंट किया था यह कितने दिन में कुड़क होती है तो यह जो हमारी मुर्गी है देशी देशी जो यह हमारी पंतालीस अंडे देती है पंतालीस अंडे के बाद हमारी कुड़क होती है अगर पंतालीस भी दे सकती है चालीस भी दे सकती है और यह जो हमारी देशी मुर्गी है यह पचास अंडों के बाद कुड़क होती है तो आप इस बात पर यकीन नहीं करेंगे जब भी ये हमारी मुर्गियां अंडे देती हैं तो मैं अपनी असील मुर्गी के नीचे रखता हूँ कुछ अंडे अपनी पेले वारे अंडे जो होते हैं मैं अपनी असील मुर्गी के नीचे रखता हूँ 20 अंडे या 15 अंडे अपनी असील मुर्गी के नीचे रखता हूँ अगर जब यह कुड़क होती है दूसरे अंडे में के नीचे रखता हूँ ठीक है भाई आप देख सकते हैं ओक के अला आफिस मिलते हैं अगली वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब शेर लाइक जरूर करें